हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम ज्योतिष ज्ञान में, और मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। दर्शकों, लगातार आप लोगों के फोन कॉल्स आ रहे थे, आप पूछ रहे थे कि आध्यात्मिक महापूजन से जुड़ी पूर्ण जानकारी दी जाए कि किस तरह से आपको आना है, कितना समय लगेगा, क्या-क्या वो विशेष चीज़ें हैं जो आपको साथ में लाने की ज़रूरत है। तो आज आपको ये सारी जानकारी दी जाएगी। आध्यात्मिक महापूजन से जुड़े आपके तमाम सवालों का आपको जवाब मिलेगा। इसलिए जो लोग आ रहे हैं और जो लोग आने की चेष्टा रखते हैं वो आज का कार्यक्रम बहुत ध्यान से देखें। और ये सारी जानकारी आपको देंगे हमारे बेहद खास मेहमान, जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji. नमस्कार सर।
नमस्कार
सर, अब आध्यात्मिक महापूजन में बहुत ही कम समय रह गया है, तो मैं सारी जानकारी आपसे चाहूंगी ताकि हमारे दर्शकों को सुविधा रहे।
जी। आइए दर्शकों, बात करते हैं आध्यात्मिक महापूजन की। सबसे पहले तो आप सबको बहुत बहुत बधाई कि ये महापूजन आप सबके स्नेह से बहुत शीघ्र होने वाला है। तो भैया बहुत सब आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बधाई। और ऐसे ही देश के कोने-कोने में इस प्रकार के आध्यात्मिक महा आयोजन आज समय की मांग है, होने चाहिए, ताकि इस प्रकार से जब हम कई बार हम विशेष पूजन नहीं करवा पाते घर में, बहुत पैसा खर्च होता है, बहुत धन लग जाता है और कई बार पूजा कराने के बाद भी मज़ा नहीं आता। लेकिन जो पूजा निस्वार्थ हो, निःशुल्क हो, तो वहाँ का एक औरा मंडल विशेष प्रकार की रचनात्मक रूप में गढ़ जाता है। इसीलिए मेरे प्रिय दर्शकों, समय बहुत कम है। जिन सबकी ट्रेन्स बुक हैं, फ्लाइट्स बुक हैं, सब अच्छे से आना, अपना आने की तैयारी करना शुरू कर दें। क्या-क्या लाना है, कई बार आप कोई ऐसी रोज़मर्रा की टैबलेट लेते हैं, दवाई लेते हैं, अपनी अच्छे से हर चीज़ को एक कागज़ के ऊपर नोट डाउन करते जाना कि मुझे क्या-क्या लेके जाना है, तो वो सब आप ध्यान रखना। बहुत ज़्यादा जो व्यक्ति बीमार हो और उनकी आने की इच्छा हो, तो ऐसे व्यक्ति केवल अपने किसी मित्र को, संबंधी को भेज दें, अपना फ़ोटो दे करके भेज दें। बहुत ज़्यादा छोटे बच्चों के संग, बहुत छोटा बच्चा है तो भाई देखो सोच समझ के चलें, छोटे बच्चे के संग पूजा नहीं हो पाती है, या कोई बच्चे को संभालने वाला हो तो पूजा हो जा हो पाती है। ये सब बातें आप ध्यान रखें। बहुत ज़्यादा बुज़ुर्ग हैं, बहुत ज़्यादा बीमार हैं, तो आप अपना फ़ोटो भेज दीजिएगा, बस आपके फ़ोटो की ही वहाँ आप रख ली रख रखा जाएगा, जो आपके लोग परिजन जो पूजा करेंगे उसी से आपका कल्याण हो जाएगा। तो ये ध्यान रखें। बहुत रोगी व्यक्ति, बीमार व्यक्ति, बुज़ुर्ग व्यक्ति, बहुत छोटे बच्चों वाली बच्चियाँ, इस प्रकार से ध्यान से आए, क्योंकि पूजन एक बार जब पूजन होगा तो उसमें समय लगता है। अब मैं आपको पूरी इसकी विस्तार के साथ समझा देता हूँ।
जो लोग पटना फ्लाइट से आ रहे हैं या बाई ट्रेन आ रहे हैं तो पटना से डेढ़ सौ किलोमीटर आगे ये स्थान पड़ता है सीतामढ़ी, और सीतामढ़ी में ही किसी से पूछ लें पुनौरा धाम, वहाँ आपको पहुँचना है। जो लोग मुजफ्फरपुर, इसके जगह दो स्थान निकट पड़ते हैं सीतामढ़ी के, एक मुजफ्फरपुर और एक सीतामढ़ी। मुजफ्फरपुर ज़्यादा निकट पड़ता है, अगर किसी ने अभी भी ट्रेन आदि बुक ना कराई हो या जैसे जाना हो तो मुजफ्फरपुर पहुंचने का प्रयास करें। मुजफ्फरपुर से 60 किलोमीटर आगे ये स्थान है सीतामढ़ी। सीतामढ़ी नाम क्यों पड़ा? राजा जनक के हल की नोक में जब वो कुंभ टकराया तो वो सबने आपने वृत्तांत सुना होगा कि भगवती सीता का प्रादुर्भाव हुआ, माँ भगवती सीता ने वहाँ जन्म लिया। ऐसी जन्मभूमि कि जहाँ जन्म जन्मांतरों के मैल कयाश कलमश धुल जाते हों, ऐसी भूमि पर हमें एक बार पूजन करने का सौभाग्य प्राप्त होना ही चाहिए। धर्म क्षेत्र में किया गया पुण्य सौ गुना हो जाता है और धर्म क्षेत्र में किया गया पाप वो भी सौ गुना हो जाता है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखें। पुण्य आत्माएं हैं, पुण्य आत्मा वाला संदेश मन के अंदर लेकर के आए, शांति मन के अंदर लेकर के आए, एक व्यवस्था, एक अच्छी सोच मन के अंदर लेकर के आए। जीवन ऐसे ही गुजर जाता है और जीवन की आखिरी सांस भी ऐसे ही प्राणों से बाहर निकल जाती है। पंछी आज़ाद होकर के नीले आकाश में उड़ जाता है। लेकिन ऐसे सौभाग्य हमें कभी-कभी प्राप्त होते हैं। आप बहुत सारी चीज़ें सुनते हैं, बहुत सारे क्रियाकलाप घर में बैठकर भी करते हैं, लेकिन ऐसा सौभाग्य मेरे मित्रों बहुत कम प्राप्त होता है। और ये आप ही का तो प्रेम है कि सब कुछ निःशुल्क है। भाई आपको किसी भी तरह का कोई रजिस्ट्रेशन चार्ज नहीं है, कोई आध्यात्मिक महापूजन में पूजन करने का कोई शुल्क नहीं है, कोई पैसा नहीं है। तो इसीलिए ऐसे स्थान पर जहाँ सब कुछ निस्वार्थ हो आना चाहिए। और हम इस व्यवस्था के भी हमेशा खिलाफ रहे हैं कि आगे ये लोग बैठें, पीछे ये लोग ना बैठें, ये लोग दाएं बैठें। नहीं साहब, बस सब जहाँ जिसको जो जगह मिले वो वहाँ बैठे, क्योंकि ये जात पात भेद अभेद अमीरी गरीबी पूजा में नहीं होनी चाहिए। मेरा बड़ा मन दुखता है कि इस लाइन में जो लोग लगे हैं ये एक सौ एक रुपये वाले हैं, इस लाइन में जो ये लोग लगे हैं ये पाँच हज़ार एक वाले हैं, आगे जो मुकुट पहन के बैठे हैं इन्होंने इक्यावन इक्यावन हज़ार रुपये दिए हैं। What is the, मतलब समझ में नहीं आता ये व्यवस्था क्या है भाई। इसका मतलब पैसा सर्वोपरि हो गया। संसार में हर काम पैसे से तोल लीजिएगा, लेकिन भगवान की भक्ति और साधना को पैसे से ना तोला जाए। बड़ा मनन होता है, बड़ा इस बात का। आप लोगों ने भी देखा होगा बहुत स्थानों पर बड़ा मन दुखता है कि साहब हम पैसा दे करके लाइन से निकल करके पहले सट देनी हम दर्शन कर लेते हैं। तो ये भगवान ऐसे प्रसन्न नहीं होता। जिसके पाँव की बीमारी फट जाती है, जिसके पाँव में छाले पड़ जाते हैं, जो लोग दंडवत करते हुए भगवती की शरण में जाते हैं, भगवती उसी से प्रसन्न होती है। यह नहीं कि आपने कॉलर सजाया, एसी गाड़ी से निकले और वीआईपी बन के आपने दर्शन किए। ठीक है, आपका भाग्य है, आपका प्रारब्ध अच्छा है जो आपको आज वीआईपी पन मिला है, लेकिन प्रारब्ध मिटते देर भी नहीं लगती। इसलिए भगवान के दरबार में सिर्फ न्याय होता है। इसलिए जब भी आप ऐसी पूजा पाठ करें बहुत मन से करें। खैर, सब समझ गए। मुजफ्फरपुर उतरें या पटना उतरें, वहाँ से सीतामढ़ी पहुँचें। लाना क्या होगा? आप अपने साथ पांच पात्र लाएं, जिसमें एक बड़ी ऐसी कोई परात टाइप या ऐसी कोई ऊंची उठी हुई किनारों वाली थाली जिसमें तकरीबन एक लीटर पानी समा सके और वो नीचे ना गिरे, है ना, नहीं तो पानी पानी हो जाएगा सारे में। एक, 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 एक से डेढ़ लीटर वाला बड़ा लोटा लाए और दो कटोरी बड़ी बड़ी और साथ में एक चम्मच लेकर के आए। और इससे अधिक क्या ला सकते हैं आप? एक दो मुट्ठी चावल पॉलीथीन में थोड़ा सा बांध करके ला सकते हैं, थोड़ा सा इलायची दाना प्रसाद का ला सकते हैं, थोड़ा सिंदूर लगाने का पुड़िया में बांध के ला सकते हैं, धागा हाथ में बांधने का एक धागा पाँच दस रुपये का गोला आता है, आप वो बांधने वाला ला सकते हैं, और थोड़ी सी लौंग, थोड़ी सुपारी ला सकते हैं। फूल आपको वहीं मिलेगा और साथ में जो, जो चरणामृत बनेगा, यानी कि जो पंचामृत बनेगा भगवान शिव का अभिषेक करने के लिए, वो आपको वहीं मिलेगा। हालांकि हम हर शिविर में, हर सेमिनार में धागा, चंदन सारी चीज़ें आपको देते ही हैं, कोई नहीं ला पाएगा उसको वहाँ मिल जाएगा, उसका कोई पैसा नहीं देना। लेकिन ये सारा सामान कितने का होता है आप मन से सोचिए। आप चावल लाते हैं, मुट्ठी दो मुट्ठी चावल लाना होता है पाँच दस रुपया का, दो तीन सुपारी लानी है, थोड़ी सी लौंग, थोड़ी इलायची लानी है, है ना, और एक मोली का धागा लाना है, चंदन लगाने का लाल थोड़ा सा पैकेट लाना है एक दो रुपये का। सारा सामान कैलकुलेट करें तो बीस पच्चीस रुपये का होता है। ये क्यों बोल रहे हैं हम? इससे समय बच जाता है। हमने देखा है जब आप लोग शुक्रताल आए थे, आप में से बहुत आए होंगे, शुक्रताल आए थे, नोएडा आए थे, तो साहब मेरा धागा ख़त्म हो गया, मेरी सुपारी नहीं है, तो इसलिए समय बच जाता है। इसलिए मेरा इस बार आपसे निवेदन है कि ये सारा सामान आप लेकर के आए। जो, जो बिहार से लोग आ रहे हैं, भाई बिहार में आपकी धरती पर ये सब कार्यक्रम हो रहा है, तो आप ध्यान रखें। और हमारे कुछ वॉलेंटियर जो हम हर समय बिहार तो हम बहुत जाते रहते हैं, जो हमारे जो बिहार में वॉलेंटियर हैं, जो हमारे जान पहचान वाले हैं, वो भी कान खड़े करें। आपसे वहाँ हम थोड़ा भाग दौड़ी करवा सकते हैं, थोड़ी मेहनत करवा सकते हैं, तो उससे आपको जी नहीं चुराना। भगवान सबकी मेहनत को देखता है, रंग लगाता है। ये सामान आपको लाना है, फूल और पंचामृत आपको वहीं मिल जाएगा। शांति से आएंगे, अपनी अपनी क्यू में बैठते जाएंगे। वहाँ हम एक ऐसा प्रैक्टिकल प्रयोग आपसे कराएंगे, आपके जीवन को बदल देगा। अभी कुछ पलों के बाद और बहुत सारी बातें आप आज के कार्यक्रम में जानेंगे। जी।
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्।
फाल्गुन मास के पावन अवसर पर आध्यात्मिक ऊर्जा से ओतप्रोत सीतामढ़ी की शक्तिमयी पावन धरा पर सभी के लिए जीवन को आध्यात्मिक व भौतिक सुखों से परिपूर्ण करने हेतु एवं कुंडली के समस्त दोषों के निवारण के लिए प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी के पावन सानिध्य में 18 फरवरी दिन रविवार फाल्गुन मास तृतीया तिथि पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में इंद्राक्षी महापूजन व शिव रुद्राभिषेक होने जा रहा है। इस पावन धरा पर आप सभी भक्तों का स्वागत है। ये धरा सिद्ध संतों व महान आत्माओं की तपस्थली है। अतः मां सीता जी के आशीर्वाद व इस विशेष पूजन में भाग लेकर पुण्य के भागी बने। दूर से आ रहे भक्तों के ठहरने व भोजन प्रसाद की व्यवस्था भगवती सीता जी की कृपा से की गई है। साथ ही ये आयोजन सभी के लिए निशुल्क है। अतः जल्द से जल्द आप अपना नाम रजिस्टर्ड कराएं। संपर्क करें zero eight five eight seven nine two four zero seven two, zero nine five eight double two four eight zero two nine, zero eight one three zero nine four eight seven zero three. Registration का समय प्रातः 10 बजे से साय 6 बजे तक। नोट, जो साधक गुरु दीक्षा लेना चाहते हैं वो साधना शिविर में गुरु दीक्षा भी ले सकते हैं। आयोजन में कृपया अपना आईडी प्रूफ साथ लेकर आएं। पूजा स्थान जानकी जन्मभूमि पुनौरा धाम सीतामढ़ी बिहार। आयोजक श्री मनमोहन कौशिक व राम हृदय जी, सीतामढ़ी बिहार।
महादेव्यै च विद्महे विष्णुपत्न्यै च धीमहि तन्नो लक्ष्मीः प्रचोदयात्।
आगे अब आपको क्या कुछ ध्यान रखने की जरूरत है बातें वो भी जानते हैं। सर, क्या क्या लेकर आना है अपने साथ ये तो आपने बता दिया। अब जो लोग दूर दराज से आ रहे हैं, एक दिन पहले अगर आना चाहते हैं, क्या वो लोग एक दिन पहले आ सकते हैं? और 18 तारीख को जो कार्यक्रम है कितने बजे से कितने बजे तक लगभग रहेगा?
जी देखिएगा, जो लोग दूर से आ रहे हैं मैंने उनको बता ही दिया है कि आप जो बहुत दूर से आ रहे हैं तो वहाँ अगर आपको लगे भाई कोई आपको ठहरने की व्यवस्था आपकी नहीं हो पा रही है या कोई दिक्कत है तो आप वहाँ आ सकते हैं, पुनौरा धाम सीधा वहाँ पहुँचे। और देखो भाई, मन में चाह होनी चाहिए, घबराहट की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि महिलाएं, बच्चियाँ, अक्सर हमने देखा है शुक्रताल में रात को दो-दो बजे तक लोग आते रहे, है ना। तो बड़ा मैं हैरान हो गया कि भाई सारा जंगली रास्ता है, जंगल का रास्ता है, और कैसे कैसे आप पूरी रात बच्चों के साथ पहुँचे। वास्तव में आप तारीफ़ काबिल हैं और भगवान आपको बहुत ऐसे ही देता रहे, भक्ति मार्ग में आपके कदम बढ़ते रहें, ये पथ कभी थमे ना। और हाँ, आपके पास अपने शिवलिंग हो तो शिवलिंग जरूर लेकर आइएगा।
शिवलिंग हो आपके पास तो शिवलिंग लेके आइएगा। जिनको चौंसठ योगिनी एक सौ चौदह मुखी रुद्राक्ष दिए गए हैं, वो अपने रुद्राक्ष लेकर के आए, पहन करके आए। जिसके पास रुद्राक्ष आदि नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो वो वहाँ आए, क्योंकि हम वहाँ मिट्टी का शिवलिंग देंगे, क्योंकि ये पार्थिव शिवलिंग का पूजन आपसे वहाँ कराया जाएगा। एक विशेष प्रकार का रुद्राभिषेक होगा, विशेष प्रकार का रुद्राभिषेक जब आप देखेंगे आपको आनंद आएगा। जो लोकल बिहार से लोग आ रहे हैं आसपास से, तो सबके लिए आपको एक काम करना है। अब मैं आपको काम कराता हूँ आपसे, क्या? बेलपत्र, बेल के पत्ते होते हैं ना, बेलपत्र हो, कहीं आपको धतूरा मिल जाए। आप देखो इतनी सारी चीज़ें तो भाई हम दिल्ली से नहीं ले जा सकते, है ना, तो कहीं से भी आपको बेलपत्र मिल जाए जो भगवान शिव के ऊपर चढ़ाए जाते हैं, तो वो आप थोड़ा ज़्यादा ले आएँ, ताकि वहाँ लोगों को एक दूसरे को वितरित कर सकें। जहाँ आप बैठें वहीं आप सबको वितरित कर सकें, अच्छा रहेगा। हम तो प्रयास करेंगे करेंगे कि एक थैली में आपको फूल, बेलपत्र है और वो पंचामृत आपको मिल ही जाएगा वहाँ से, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फिर भी जो आसपास के लोग आ रहे हैं बेलपत्र अपना ला सकते हैं, शिवलिंग घर में वो अपना शिवलिंग ला सकते हैं। वहाँ पर हम आपको मिट्टी के शिवलिंग देंगे जो आपने अपनी उसमें बड़ी थाली में परात में रखने हैं, और हमारे मंच से आपको पूरा संचालन होता रहेगा, मंचन होता रहेगा। ऐसे ऐसे आपको पूजन करना है। <clears throat> प्रातःकाल 10 बजे से ये पूजन प्रारंभ हो जाएगा, 10 से या साढ़े नौ के आसपास से, और तकरीबन इस पूजन में 1 बज जाएगा। सुबह जो लोग चाय आदि पीना चाहते हो, हल्का ब्रेकफास्ट करना चाहते हो, कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि बहुत लोग सूचे मुँह करना चाहते हैं, अपनी अपनी बात है, लेकिन थोड़ा आप सफ़र में आए हैं, बच्चों के साथ होते हैं, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ, और कोई बात नहीं है। अब 1 बजे करीब हम आपको भोजन प्रसाद की व्यवस्था के लिए छुट्टी करेंगे, 1 घंटे के आसपास की। एक डेढ़ घंटा ये आपने सब भोजन वगैरह अपना फटाफट करके, उसके बाद अगली फिर शिफ्ट लगेगी, 18 तारीख की बात कर रहा हूँ ये, उसमें हम कुछ आपको विशेष चीज़ें नोट कराएंगे जो आपके जीवन के काम आएंगी, आपके बहुत काम आएंगी, तो वो चीज़ें आप नोट करेंगे हैं। और 5 करीब करीब आपको बच जाएंगे। जो लोग आसपास के हों वो वापस जा सकते हैं, जो लोग बहुत दूर दराज के हों वो ट्रेन अपनी अगर कराएं तो रात को 10 बजे से पहले कृपया ना कराएं, है ना भाई। 8 बजे 5 बज जाएंगे। अब अगर वहाँ से आप मुजफ्फरपुर भी जाते हैं, जो मुजफ्फरपुर से ही अक्सर ट्रेन मिलती है, तो मुजफ्फरपुर जाने में 1 से सवा घंटा तो आप मान लीजिएगा वहाँ से लग जाएगा आपको। तो आठ, साढ़े आठ से पहले कोई अपनी ट्रेन ना कराए, क्योंकि 5 बजे अगर आप छूटते हैं तो आपको 2.5-3 घंटे का समय बीच में चाहिए भाई, आप अपनी सामान भी पैक करोगे, वापस भी जाएंगे आप, तो ये सब ध्यान रखें हैं। दूसरी बात, वैसे रजिस्ट्रेशन सब कुछ फुल हो चुका है, जो वहाँ की रिक्वायरमेंट थी पूरी हो गई है, क्योंकि जितनी जगह होती है उतनी जगह में हम बिठा, लेकिन आपका प्यार ऐसा होता, निरंतर आपके फ़ोन आते रहते हैं, मना करने पर भी नहीं सर हमें तो आना है, तो भाई कोई बात नहीं है, अब देखी जाएगी, दिल में जगह होनी चाहिए, बैठने की जगह भी बनी जाती है, तो जो आना चाहे आए। और हाँ, एक परिवार के लोग एक ही थाली लेकर के आए, एक बड़ा थाल लेकर के आए, वो ही बहुत है। ऐसा नहीं अगर परिवार के आप पांच लोग आ रहे हैं तो पांच थाल लेकर के आएंगे, नहीं, एक ही थाल बहुत है। सब अपना अपना हम बता देंगे, हमारा बड़ा अच्छा सिस्टम होता है, हम बता देंगे भाई ऐसे धागा पकड़ के बैठ जाएं या एक दूसरे को हाथ लगा करके बैठ जाएं, धरती पर हाथ लगा करके बैठ जाएं, सबका पूजन मान्य होगा। ठीक है, तो अब ये आप सब समझ गए होंगे, बाकी कुछ चीज़ें रह गई होंगी, वो आप ऐसे ही कार्यक्रम देखते रहिए, हमारे संस्थान में फ़ोन कर सकते हैं। हाँ, एड्रेस की बात बता देता हूँ, एड्रेस यहाँ लिखा हुआ रोज आता है, बस बहुत आसान एड्रेस है, सीतामढ़ी पुनौरा धाम। ठीक है, अब इस चक्कर में ना रहे कि हमारे संस्थान से फ़ोन आएगा, जिसको फ़ोन आ जाए अच्छी बात है, जिसके पास फ़ोन ना पहुँचाओ, एड्रेस में कोई दिक्कत आ रही हो हमारे ऑफिस में फ़ोन करके एड्रेस जान लीजिएगा, घबराइएगा मत, हम आपके हैं, आप हमारे हैं। देखो, जब इस प्रकार के विशेष पूजन होते हैं तो जीवन में जो कष्ट आ रहे होते हैं, जीवन जो कष्टों से भरा होता है, वो वास्तव में जीवन सुंदर हो जाता है, सौम्य हो जाता है। तो आप इस विशेष पूजन का एक विशेष हिस्सा बनने जा रहे हैं, अभी से अपनी सारी तैयारी कर लीजिएगा और आइए हम आपका स्वागत करते हैं। जी
बिल्कुल दर्शकों, आध्यात्मिक महापूजन का हिस्सा आप जरूर बने, क्योंकि भगवती की आप कृपा इससे प्राप्त कर पाएंगे। जीवन के जितने कष्ट हैं वो कष्ट आपके कटेंगे। कार्यक्रम को अब यहाँ पर विराम देना होगा। आपने अपना समय हमें दिया, बहुत बहुत धन्यवाद उसके लिए आपका।
नमस्कार।
तो आध्यात्मिक महापूजन से जुड़ी पूर्ण जानकारी आज आपने प्राप्त की है। और भी अगर आपके मन में कोई बात हो तो आप संस्थान में कांटेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो यूं ही कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको जानकारी देते रहेंगे। 18 फरवरी को सीतामढ़ी में आयोजन होने जा रहा है। जो लोग रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं अपनी तैयारियां पूरी कर लें। और यूं तो रजिस्ट्रेशन फुल हो चुके हैं, लेकिन फिर भी अगर आपका आने का बेहद मन है तो आप संस्थान में कॉन्टैक्ट कर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। कॉन्टैक्ट करने का समय रहेगा सुबह 10 से शाम 6 बजे के बीच में। शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं, उनसे मुलाकात करना चाहते हैं, तो इसके लिए भी आप संस्थान में कांटेक्ट कर पर्सनल अपॉइंटमेंट ले लें, या फिर कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे में आप कॉल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। समय वही रहेगा सुबह 10 से शाम 6 बजे के बीच में। चलने की दीजिए इजाजत, नमस्कार।